नमस्कार। भाषा जोड़ने का काम करती है और पूरे देश को, भारत को एक सूत्र में पिरोती है हिंदी भाषा। हिंदी भाषा का उत्सव मनाते हुए आपके लिए लेकर आए हैं प्रख्यात हिंदी लेखकों की कहानियाँ। इसी श्रृंखला में आज आपके लिए प्रस्तुत है ममता कालिया द्वारा लिखी कहानी VARDI MAMTA KALIA आज के समय की एक प्रखर लेखिका हैं। उनकी रचनाओं में, कहानियों में नारी मन बहुत सुंदरता के साथ अभिव्यक्त होता है। तो प्रस्तुत है वर्दी। मुहर्रम और होली इस बार एक साथ पड़ रहे थे। एक तो त्योहार पुलिस के लिए वैसे ही सिरदर्द थे, ऊपर से होली और मुहर्रम, यानी हुल्लड़ और मातम दोनों को संभालना। रमाशंकर त्रिपाठी की ड्यूटी नखास कोने पर लगी थी। रमाशंकर ने जल्दी जल्दी वर्दी पहनी और पत्नी को पुकारा, खाना नहीं बना अब तक। आशा खाने की थाली लेकर आ ही रही थी कि उसकी कड़कदार आवाज़ सुनकर वो चौंक गई और ऊपर तक भरी दाल की कटोरी से थोड़ी सी दाल थाली में फैल गई। जैसे ही उसने मेज पर खाना रखा, रमाशंकर दहाड़ा, ले जाए गंदी सनी थाली, मुझे नहीं खाना, बेवकूफ़ कहीं की। आशा का मुँह उतर गया। उसका पति अब का गया जाने कितने घंटों में आएगा। कई बार एक ड्यूटी खत्म नहीं होती कि दूसरी लग जाती है। त्योहारों और दंगों में उसे 36 घंटों की ड्यूटी देनी पड़ती है। आशा इन दोनों के आने से घबराती है, त्योहार और दंगे। उसने बड़ी मुश्किल से बस इतना कहा, मैं दूसरी थाली ला देती हूँ। रमाशंकर ने पत्नी को जवाब देना ज़रूरी नहीं समझा। दरअसल उसने खाना देखते ही तय कर लिया था कि वो इतनी सुबह रोटी नहीं खाएगा। वो तो उसने आशा की मुस्तैदी जांचने के लिहाज से खाने के लिए हाँक लगाई थी। खाना उसके लिए मुश्किल काम नहीं था। अभी चौराहे पर दातादीन की दुकान से वो चार समोसे बंधवा लेगा और चाय नखास कोने पर ही मिल जाएगी। दोपहर में वो नुक्कड़ वाले होटल में कबाब पराठा खा लेगा।
बीच बाजार की ड्यूटी में खाने पीने का बड़ा आराम रहता है, सारा दिन ही मुंह चलता रहता है। रमाशंकर ने अपना डंडा उठाया, साइकिल बाहर निकाली और बिना पत्नी की तरफ देखे या कुछ कहे चल दिया। आशा कुछ देर खड़ी खड़ी उस दिशा में देखती रही जिधर रमाशंकर गया था। फिर उसका ध्यान बट गया। सामने स्कूटर मरम्मत की दुकान का लड़का उसे घूर रहा था। उसने अंदर होकर दरवाजा बंद कर दिया। अब उसके सामने लंबा चौड़ा दिन पड़ा था और काम गिना चुना। उसका बेटा राजू तीन बजे स्कूल से आता था। वो बिस्तर पर लेटी लेटी ताक पर रखी वो फोटो देखने लगी जो शादी के बाद शहर आने पर उन दोनों ने खिंचवाई थी। रमाशंकर उस दिन अपनी साइकिल पर बैठाकर उसे चौक ले गया था और स्टूडियो में पास पास खड़े होकर दोनों ने तस्वीर खिंचवाई। रमाशंकर ने फोटोग्राफर से कहा, मास्टर बहुत बढ़िया फाटू आना चाहिए, नहीं तो ठीक ना होगा, समझे? बूढ़े फोटोग्राफर ने कांपती उंगलियों से खटका दबाया था। आशा ने पहली बार स्टूडियो और कैमरा देखा था। उसने ताज्जुब से पूछा, बस खिंच गई फोटो? रमाशंकर ने हेकड़ी से कहा, और क्या, तुमने क्या सोचा था, घंटा तो घंटा लगेगा। उस दिन की सैर आशा को अभी तक याद थी। उन दोनों ने एक जगह बैठकर चाट खाई थी और कुल्फी। कहीं भी रमाशंकर को पैसे देने की जरूरत नहीं पड़ी थी। आशा ने जब सहमते हुए धीरे से कहा, पैसे तो दे दीजिए उसके। रमाशंकर ने चढ़कर उसकी तरफ देखा, तुम क्या सोचती हो, ये वर्दी पहनकर मैं क्यों आया हूं? बिना बात टांग ना आया करो बीच में। आशा पर वर्दी का रौब तारी हो गया। वर्दी की ताकत जानने के बाद उसे लगने लगा कि रमाशंकर आटा भी पिसवाने जाए तो वर्दी पहनकर जाए। आशा को रमाशंकर की वर्दी जादू की पोशाक जान पड़ती, जिसे पहनकर वो मुश्किल से मुश्किल काम निपटा डालता। जिन औरतों के पति वर्दी नहीं पहनते थे उन्हें आशा अभागिन मानती। वर्दी के बूते पर उसके पति को हर चीज मुफ्त हासिल हो जाती। आशा गांव के स्कूल में आठ जमात के आगे नहीं पड़ी थी। इससे अधिक विचार का उसे अभ्यास नहीं था। उसने तो यही सोचा कि शायद सरकार ने ये वर्दी रमाशंकर को इसीलिए दी है कि वो अपनी पत्नी को और अपने घर को खुशहाल रख सके।
इस सब के बावजूद इधर कुछ वर्षों से आशा पहले जितनी खुश नहीं थी। इस बीच राजू पैदा होकर सात साल का हो गया था। पास के स्कूल में वो कक्षा तीन में पढ़ रहा था। उसके ठाट निराले थे। कभी उसके पास नया बस्ता नज़र आता तो कभी पानी की नई बोतल। और बच्चों की तुलना में उसके कपड़े ज़्यादा साफ़ और सुंदर लगते। लेकिन पढ़ने में उसका मन ना लगता। सारा दिन पतंग और लटाई लेकर छत पर चढ़ा रहता। आशा ने उसके लिए रमाशंकर की वर्दी में से एक छोटी सी वर्दी बना दी थी। राजू छुट्टी के दिन अपनी वर्दी पहन फुट रूलर बगल में दबाकर माँ से कहता, मैं जरा छुट्टी पर जा रहा हूँ। और पड़ोस के घरों का चक्कर मार आता। सभी उसे छोटा हवलदार कहते। अपने साथियों के संग खेल में वो भयंकर बेईमानी करता, जो शुरू में तो बच्चों ने बर्दाश्त की, पर फिर एक दिन मौका पाकर सबने मिलकर उसकी ज़बरदस्त पिटाई कर डाली। तब से वो बस्ती के बच्चों के साथ खेलने से घबराता था। अकेले वो छत पर अंधेरा घिरने तक पतंग उड़ाता रहता। कई दिनों से राजू को ये लगने लगा था कि वो खुश नहीं है। स्कूल में उसके साथी बताते कि कैसे वो बाज़ार में किताबें, कापियाँ खरीदते हैं, कौन सी पेंसिल, रबर किस दुकान पर बढ़िया मिलती है और कैसे वो घर की तरकारी खरीदने जाते हैं। इन सब कामों में राजू का कोई योगदान नहीं था। उसकी इच्छा होती कि बाकी बच्चों की तरह वो भी पैसे लेकर अपनी ज़रूरत का सामान खुद खरीदे। खर्च करने की महान उत्तेजना से वंचित राजू को धीरे-धीरे अब ये सवाल तंग करने लगा था कि उसे छोटी-छोटी चीज़ों के लिए भी एक, दो या तीन-तीन दिन इंतज़ार करना पड़ता है। और क्यों उसे पापा की लाई चीज़ ही लेनी ज़रूरी है। एक दो बार उसने आ, लाई गई चीज़ पर असंतोष ज़ाहिर किया तो रमाशंकर उस पर बरस पड़ा। लेना है तो ले, नहीं तो कुछ नहीं लाकर दूँगा। बैठे बिठाए मिल रहा है इसलिए साहबजादे के नखरे हैं। राजू को बहुत बुरा लगा। डांट खाना उसे हमेशा बुरा लगता। फिर उसके पापा का तो एक बार गरजना शुरू हो जाए तो जल्दी रुकता भी नहीं। यही शिकायत आशा को थी। ये ठीक था कि उसका पति उसे एक से एक नई चीज़ लाकर देता है। उसके पास इतने डिब्बे पाउडर, क्रीम और स्नो के हैं कि वो अपनी छोटी बहनों और नंदों में खुले दिल से बांट सकती थी।
जब से राजू समझदार हुआ था, आशा को भी लगने लगा था कि उसका पति अन्य आदमियों के मुकाबले कुछ ज़्यादा ही डांटता था। छोटी छोटी बात पर वो थाली उठाकर फेंक देता, हाथ में जूता उठा लेता या गालियों की बौछार करने लगता। फिर वो अपना डंडा उठाकर गश्त पर चल देता। मार फटकार खाने के बाद देर तक राजू और उसकी माँ मुँह लटकाए लेटे रहते, बैठे रहते। होता ये कि एक को डांट पड़ती तो दोनों उदास हो जाते। राजू ने स्कूल से आते ही फरमाइश की, माँ हमें पैसे दो, हम रंग और पिचकारी लाएँगे। आशा ने कहा, शाम को तेरे पापा आएँगे तो उनसे कह देना, दोनों चीज़ें ला देंगे। नहीं, राजू ने पैर पटके, मुझे पापा के लाए रंग नहीं चाहिए मैं अपनी मर्ज़ी से खरीदूँगा। मेरे पास पैसे नहीं है, आशा ने कहा। क्यों नहीं है? चाहे कहीं से भी दो, मुझे पैसे चाहिए। कह दिया ना, नहीं है। आशा ने बंद अलमारी की ओर देखकर कहा, जिसकी चाबी रमाशंकर अपनी जेब में रखता था। राजू ने खाना नहीं खाया, कपड़े नहीं बदले, मुँह फुलाकर खिड़की के पास बैठ गया। आशा ने लाख समझाया, उस पर कोई असर नहीं हुआ। आखिरकार आशा को अपने बक्से में से वे रुपए निकालने पड़े जो तीज त्योहार पर उसके भाई भेजते थे और जिन्हें वो अपने पति से बचा बचा कर साड़ियों की तहों में छुपा कर रखती थी। दस का नोट पाकर राजू फिर से चहकने लगा। शाम को रमाशंकर जिस वक्त घर आया, अंधेरा घिरने लगा था। उसका दिन काफ़ी मशक्कत में बीता था। उसके इलाके में जिन अड्डों पर जुआ चलता था, उन अड्डों के दादा ने सीधे कोतवाल से अपनी गोटी बिठा ली थी और उसके हाथ कुछ भी नहीं लगा था। दुकान वालों और ठेले वालों ने ज़रूर उसका लिहाज किया, पर कुल मिलाकर मामला फीका ही रहा था। अगले दो दिन बाज़ार एकदम बंद रहना था। यही सब सोचकर रमाशंकर का मूड उखड़ा हुआ था। घर में घुसते ही उसने आवाज़ लगाई, राजू! राजू को उसने बहुत से रंग के पैकेट और प्लास्टिक की पिचकारी पकड़ाई। आशा ने मिठाई का डिब्बा थाम लिया। राजू ने ध्यान से रंग के पैकेट देखे और बेसाख्ता उसके मुँह से निकल पड़ा, हमारे लाए रंग इनसे बहुत बढ़िया हैं। कौन से रंग? रमाशंकर ने त्योरी चढ़ाकर पूछा। राजू ने अपना टीन का चकोर डिब्बा दिखाया और पिस्तौल वाली पिचकारी भी। रमाशंकर का पारा चढ़ गया। किससे पूछकर खर्च किए तूने सुअर? कहाँ से आए पैसे?
राजू सहम गया। आशा का चेहरा भी पीला पड़ गया। उसने कहा, पहले तुम वर्दी उतारकर हाथ मुंह धो लो। नहीं! रमाशंकर गरजा, मैं इसकी हड्डी हड्डी तोड़ डालूंगा। तुम ही पैसे दे देकर बर्बाद कर रही हो। तुम्हें पता है पैसे कितनी मुश्किल से आते हैं? साले! रमाशंकर ने बेटे को कान से पकड़कर अपनी तरफ खींचा और कस कस कर तमाचे मारने शुरू कर दिए। हर तमाचा जैसे आशा के मुंह पर पड़ रहा था। उसने अपने दोनों गाल हाथों से ढक लिए। मार खाते खाते राजू वहीं गिर पड़ा। तब रमाशंकर ने बूट से ठोकर मारकर उसे एक तरफ धकेल दिया। पड़ा है साले अपनी मां को रोते, खबरदार जो यहां से उठा। अंदर आकर रमाशंकर ने अपनी अलमारी की जांच की, बंद थी। आशा ने सफाई देने में ही खैर समझी। भैया के भेजे ग्यारह रुपए थे जी मेरे पास, उसी में से मैंने दिए थे, मुझे क्या पता था ये रंग लाएगा। रमाशंकर ने कुछ नहीं कहा, बस घूर कर पत्नी को देखा, फिर लुंगी पहनकर नल के पास चला गया। आशा ने जल्दी जल्दी खाना गर्म किया और थाली परोस दी। रमाशंकर ने खाना खाया। घर में मारपीट के बाद की खामोशी थी। मोहल्ले के लड़के बाहर होली जलने के इंतजार में जमा थे। दो एक दोस्त राजू को बुलाने भी आए, पर दरवाजा बंद देखकर लौट गए। कहने को राजू चुपचाप था, पर मन उसका खलबला रहा था। अब भी उसे यही लग रहा था कि वो सही था और उसके पापा गलत। उसका लाया रंग निश्चित ही अच्छा था पापा के लाए रंग से। बस इतनी सी बात पर पापा ने उसे मारा क्यों? बात बात पर हाथ उठाना उनके लिए एक मामूली बात है। राजू को लग रहा था कि इस वर्दी में ही कुछ ऐसी खासियत है कि इसे पहनते ही उसके पापा पापा नहीं रहते, जालिम सिपाही बन जाते हैं। उसने आहट ली। इस वक्त लुंगी कुर्ते में उसके पापा शांत थे, अपने बिस्तर पर बैठकर अपने दिन भर की आय गिन रहे थे। छी, कितनी चिढ़ हो गई है राजू को खाकी रंग से। उसके सभी दोस्तों के पापा इंसानों वाले रंग पहनते हैं, सिर्फ उसके पापा ये हैवानों वाला रंग पहनते हैं। इसे पहनकर खुद भी हैवान बन जाते हैं। रमाशंकर के सो जाने के बाद आशा बच्चे के पास आई। वो चाहती थी राजू उसके साथ खाना खा ले। माँ के डरपोक पने पर राजू को हमेशा गुस्सा आता था। पिता के सामने वे बिल्कुल भीगी बिल्ली बन जाती और बाद में उनकी हरकतों पर असंतोष दिखाती।
राजू ने खाने से इनकार कर दिया और अपने बिस्तर पर जाने की बजाय वहीं बैठक में तख्त पर लेट गया। आशा ने वहीं उसके ऊपर कंबल डाल दिया। रात देर तक राजू को नींद नहीं आई। बाहर की आहटों और आवाजों का वो अंदाज़ा लेता रहा। आखिरकार होली में आग लगी और उसने सुना कि लोग ताली बजाते हुए मस्ती में गा रहे हैं। उसे पता था, सारी रात मोहल्ले के उधमी लड़के सोएँगे नहीं। रात भर हुल्लड़ मचेगा और सुबह से रंग की धमा चौकड़ी। एक बार फिर उसे अपने पिता पर गुस्सा आया। उसे अपनी हिंदी पुस्तक पर एक पाठ याद आया जिसमें लिखा था, होली की आग में समस्त बुराइयाँ भी नष्ट हो जाती हैं, ऐसा लोग मानते हैं। राजू उठा, धीरे से उसने कमरे की चिटकनी खोली, फिर वो वापस कमरे में आया। दरवाजे पर लटकी पिता की वर्दी उसने उतारी और कमरे से बाहर हो गया। बाहर होलिका दहन की गर्म आँच की नरम तपन थी, उमंग थी और उत्साह। राजू ने लपक कर वर्दी उठती लपटों में डाल दी और बिना किसी से कुछ बोले वापस घर में घुस गया। कुछ ही देर में उसे गहरी नींद आ गई।